जय हिंद दोस्तों, आज हम शूद्र के ऊपर बात करेंगे। शूद्र कौन है और शास्त्रों की माने तो यह शब्द किसके लिए प्रयोग में आता है। शास्त्रों में OBC के लोगों के लिए शूद्र शब्द का प्रयोग किया गया है और अंत्यज शब्द SC ST के लोगों के लिए प्रयोग किया गया है। अंत्यज का अर्थ होता है सबसे नीच जाति के लोग, यानी कि जो लोग गांव से बाहर या varn vyavastha के बाहर के लोग होते हैं उनको अंत्यज कहा जाता है। और ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य के घर में जाकर सेवा करते हैं, उनके पशुओं को संभालते हैं, उनकी खेती करते हैं या उनके कई प्रकार से सेवा करते हैं, जैसे नाई, कुम्हार, धोबी, दर्जी, तेली, तमोली, ऐसी जाति जिसे शूद्र कहते हैं। तो मनुस्मृति कहती है शूद्र जो है वो suaar के समान होता है, जबकि हमारा भारतीय sanvidhan इसकी तुलना में भारत का sanvidhan सभी नागरिकों को समान मानता है और जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में अवसर देता है, अवसर की समानता देता है। लेकिन मनुस्मृति कहती है OBC के लोग suaar के समान होते हैं, वो पिछले जन्म के पापी होते हैं और उनके पिछले जन्मों के गुण कर्मों की वजह से ही उनका वर्तमान जन्म शूद्र में हुआ है। तो आइए देखते हैं कि किस प्रकार से मनुस्मृति मानवता को द्वयम दर्जे का नागरिक बनाने का प्रयास करती है। और भारत में करीब 52% लोग OBC के हैं और उनको किस प्रकार के ट्रीटमेंट करने की बात कहती है। मनुस्मृति के 12वें अध्याय का 43वां श्लोक है, जिसमें कर्म फल के विषय में बताया गया है। कर्मों का फल कैसा होता है? पशु में अर्थात पशुओं में हाथी, घोड़े, सिंह, बाघ, suaar, इस शब्द पे आप गौर कीजिएगा, OBC के लोगों को suaar कहा गया है। और निंदनीय कार्य करने वाले शूद्र और मलेच्छ या मध्यम तामसी गतियां अर्थात मध्यम तमोगुणी लोगों होते हैं, जो परलोक में उक्त प्रकार में जन्म प्राप्त होते हैं। यह पर परलोक शब्द गलत है, वास्तव में यहाँ पर इस लोक में होना चाहिए था, क्योंकि परलोक से तो वह आए हैं 84 लाख योनियों से भटक कर, तो वह पिछले जन्मों के पापी हैं, तमोगुणी हैं, इसलिए इस लोक में शूद्र में जन्म हुआ है। लेकिन इस श्लोक में देखिए उसकी तुलना किसे की गई है? हाथी से, घोड़े से, सिंह से, बाघ से, suaar से तुलना की गई है। यानी OBC के लोग suaar के समान होते हैं मनु की दृष्टि में, और भारतीय sanvidhan सबको समान मानता है, जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में अवसर प्रदान करता है। तो जो OBC के लोग हैं यह कहते हैं कि हमारा भारत हिंदू राष्ट्र होना चाहिए, हमारे भारत में sanvidhan की जगह मनुस्मृति लागू होना चाहिए। तो मैं उनसे पूछना चाहती हूँ कि आपको मनुस्मृति क्या अधिकार देती है? आपको तो खुद मनुस्मृति suaar के समान मानती है।
तो आप सोचिए आपके लिए क्या सही है, क्या गलत है। क्या आपके लिए sanvidhan सही है या मनुस्मृति? आज का हमारा वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा और ऐसे ही जानकारी पूर्ण तर्कपूर्ण वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और ऐसे pakhandi andhvishwas से बचते रहिए। धन्यवाद।